आज हम देखेंगे file sender and share app Kaise Use करें। जी हाँ दोस्तों, how to use file sender and share app आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। ऐप को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कर लें, उसके बाद आपको टाइप करना है file sender and share app. तो आप देखेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे मैं आपको इस ऐप का लोगो दिखा दे रहा हूँ, ये है इस ऐप का लोगो। आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं file sender and share app, send fast and send anywhere लिखा हुआ है। उसके नीचे जिस भी ऑर्गेनाइजेशन ने इस ऐप को प्ले स्टोर पर पब्लिश किया उसका नाम यहाँ आ रहा है File Sender ऐप। उसके नीचे आपको इंस्टॉल के बटन दिखाई दे जाएगी, जिसको आप इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे फिर आपको ओपन का साइन दिखाई दे जाएगा, क्योंकि मैंने इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया है। अब हम ऐप को ओपन करते हैं। आप जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको स्टार्ट का ऑप्शन नीचे आ रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ परमिशंस को अलाउ करना है। उसके बाद आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल का नेम सेव करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसने ऑटोमेटिकली मेरे मोबाइल का नेम यहाँ पे ले लिया है। इसको आप एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि सेंड और रिसीव के ऑप्शन आ रहे हैं। तो अगर आपको यहाँ से अपने मोबाइल से दूसरे मोबाइल में फाइल सेंड करनी है तो सबसे पहले तो आपको दूसरे मोबाइल में आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। और अगर आपको इस ऐप को इंस्टॉल नहीं भी करना है तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको शेयर it और जेंडर पे भी शेयर करने के ऑप्शन आ रहे हैं। तो यहाँ पे सिंपली सबसे पहले आपको अगर फाइल को सेंड करना है तो आपको सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको ऊपर बहुत सारे मेन्यू दिए हुए हैं जिसको आप फिल्टर कर सकते हैं। तो अभी हम ऐप्स वाले सेक्शन में हैं। तो अगर आपको इस मोबाइल से दूसरे मोबाइल में ऐप्स को सेंड करना है तो किसी भी ऐप को आप सेलेक्ट कर लीजिए। ऐसे ही मैं आपको फाइल वाला ऑप्शन भी खोल के दिखा देता हूँ। तो सिंपली आपको पहला ऑप्शन जो ऊपर दिखाई दे रहा है फाइल्स का, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको फाइल वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन आ रहा है, जिप का ऑप्शन आ रहा है, ई बुक का ऑप्शन आ रहा है। तो ऐसे ही आप ऊपर फिल्टर अलग अलग अप्लाई करके जिस भी तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जिस भी कंटेंट को आपको अपने मोबाइल से दूसरे मोबाइल में सेंड करना है आप ऊपर से फिल्टर कर लें, पहले आपको किस चीज़ को सेंड करना है। उसके बाद अब हम वापस चलते हैं ऐप में, तो मैं आपको सेंड करके दिखाता हूँ कि अगर हम इस मोबाइल से दूसरे मोबाइल में ऐप सेंड करना चाह रहे हैं तो उसको कैसे सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे सपोज़ करिए अभी अगर मुझे किसी भी एक ऐप को सेंड करना है तो यहाँ पे मैं किसी भी एक ऐप पे क्लिक कर दूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे नीचे जो सिलेक्ट का जो ऑप्शन था वहाँ पे सिलेक्टेड वन लिख के आ गया है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे जिस भी ऐप को मुझे सेंड करना है उसका यहाँ पे ऑप्शन आ गया है। अगर आपको इसको क्लियर करना या सेंड नहीं करना है तो आके आपको क्रॉस का साइन दिखा रहा है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये ऐप हट जाएगी और क्लियर पे क्लिक करेंगे तो भी यहाँ से ऐप हट जाएगी। लेकिन अगर आपको इसको सेंड करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे नीचे सेंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको यहाँ पे कुछ परमिशंस देना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टर्न ऑफ हॉटस्पॉट, क्योंकि अभी मेरे मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन है तो यहाँ पे मुझे इसे टर्न ऑफ करना पड़ेगा। तो मैं सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जाने के बाद आप देख रहे हैं इसको मुझे ऑफ करना है। इसके बाद अब मैं बैक आ जाता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं ग्रांट लोकेशन परमिशन, तो आपको ओपन जो उसके आगे लिखा हुआ आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको इसको अलाउ करना है और आप देख रहे हैं कि अब यहाँ पे हमें जितनी भी परमिशन देनी थी हमने दे दी है। अब आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन जो है वो दिखाई देने लगा है, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे अब आपका मोबाइल जो है वो दूसरे डिवाइस को यहाँ पे स्कैन करने लगा है। तो अगर आपको रिसीव करना है दूसरे मोबाइल में तो सिंपली वहाँ पे तो जिस भी मोबाइल में आपको इसको रिसीव करना उस मोबाइल में आप इस ऐप को ओपन कर लें और रिसीव वाला ऑप्शन आप यहाँ पे ऑन कर लें। तो अब हम देख लेते हैं कि रिसीव वाला ऑप्शन कैसे काम करेगा। यहाँ पे हम बैक आ गए हैं। पहला ऑप्शन हमने देखा था सेंड वाला। अब अगर आपको रिसीव करना है तो सिंपली आपको रिसीव पे क्लिक करना है। रिसीव पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे फिर से आपको परमिशंस देनी है। तो यहाँ पे ओपन ओपन दो जगह लिखा हुआ आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपसे परमिशन मांग रहा है। सिंपली आपको नीचे ओपन ब्लूटूथ वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो आप देख रहे हैं अब यहाँ पे इस ऐप ने स्कैन करना स्टार्ट कर दिया है। तो जिस भी मोबाइल से आप सेंड कर रहे होंगे वो उस मोबाइल को यहाँ पे डिटेक्ट कर लेगा, आपको उस पर क्लिक करना है और आपका जो भी कंटेंट है वो उस मोबाइल से यहाँ पे रिसीव होने लगेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको बारकोड स्कैन करने का भी ऑप्शन आ रहा है। तो जब हमने सेंड वाला ऑप्शन देखा तो वहाँ पे बारकोड आ गया था। तो यहाँ पे आपको सिंपली स्कैन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप बारकोड को भी यहाँ पे स्कैन करके और डायरेक्टली फिर आपको यहाँ पे रिसीव, आपको जो स्कैनिंग वाला सिस्टम है वो नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे डायरेक्टली आप बारकोड से जैसे ही स्कैन करेंगे तो दोनों डिवाइस जो है वो लिंक हो जाएंगे और डायरेक्टली आपका कंटेंट जो है वो ट्रांसफर होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने पहले बात करी थी शेयर it और जेंडर का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपको शेयर it वाले यूज़र्स के साथ यहाँ से अगर शेयर करना है, मतलब कि अगर आपका जो दूसरा मोबाइल है जहाँ पे आप रिसीव करना चाह रहे हैं डेटा को, वहाँ पे अगर किसी के पास शेयर it है या जेंडर है तो यहाँ पे आप सिंपली इस ऐप से शेयर it और जेंडर पे भी सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको शेयर it पे क्लिक करना है। अब ये आपसे पूछेगा कि आपको यहाँ से शेयर it पे सेंड करना है कि कोई ऐसा यूज़र है जो वहाँ से शेयर it से भेज रहा है तो उस कंटेंट को, उस डेटा को यहाँ पे आपको रिसीव करना है। तो चाहे तो आप अगर सेंड करना चाह रहे हैं शेयर it वाले यूज़र को तो यहाँ से सेंड कर सकते हैं और शेयर it वाले यूज़र से अगर आप डेटा लेना चाह रहे हैं तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे प्रोसेस एकदम सेम होगा जो हमने पहले फॉलो किया था। यहाँ पे हम नीचे और भी ऑप्शन जो दिए हुए हैं उसको भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे फाइल्स वाला ऑप्शन आपको एक दिख जाता है मी के बाजू में, तो आप उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको आपके मोबाइल में जो भी लोकली जो यहाँ पे डेटा स्टोर्ड है उसको यहाँ पे कैटेगरी वाइज दिखाया गया। ऊपर आप देख रहे हैं वीडियोज़ हैं, फोटोज़ हैं, म्यूजिक है, ऐप है, डाउनलोड्स हैं, रिसीव्ड है। तो यहाँ पे आपको जो भी आपका कंटेंट मोबाइल में वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप उसको डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं और यहाँ से आप उसको डायरेक्टली डिलीट भी कर सकते हैं और दूसरे प्लेटफॉर्म पे इसको शेयर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप किसी भी एक फाइल को सिलेक्ट करके देख लीजिए। आप देख रहे हैं यहाँ पे नीचे आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे आपको सेंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, शेयर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सेंड वाला ऑप्शन हम देख चुके हैं। शेयर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जो भी ऐप्स हैं जहाँ पे आप इसको शेयर करना चाह रहे हैं किसी और के साथ, तो वहाँ पे आप डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं। उसका थर्ड ऑप्शन आपको दिख जाता है डिलीट का, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली फाइल्स को डिलीट भी कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं फाइल वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे आप फाइल के साथ बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं जो कि अभी हमने देखा। तो दोस्तों आपने देखा कैसे हमने file sender and share app का यूज़ किया। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you friend.